नमस्कार, BOLTA BIHAR NEWS MEDIA में आपका स्वागत है। क्षेत्र में गाड़ी चोर सक्रिय, 50 दिनों में एक ही गांव में दो बोलेरो गायब। भगवानपुर प्रखंड क्षेत्र में चार पहिया वाहन चोर काफी सक्रिय है। मात्र 50 दिनों में ही थाना क्षेत्र के संजात गांव से दो बोलेरो की चोरी का समाचार प्रकाश में आया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार बीती रात भी उक्त गांव से एक बोलेरो की चोरी हुई है। उक्त बाबत उक्त गांव निवासी विकास कुमार पिता बालेश्वर चौरसिया ने थाना में एक प्राथमिकी दर्ज कराई है, जिसमें उन्होंने कहा कि 6 मार्च 2021 को थाना क्षेत्र में ताजपुर गांव निवासी गुलशन कुमार पिता मुन्ना चौधरी से बोलेरो गाड़ी खरीदा था। उक्त गाड़ी 8 मार्च 2022 को लगभग साढ़े नौ बजे घर के दरवाजे पर लगाकर सोने चले गए। रात्रि में लगभग पौने दो बजे गाड़ी की आवाज सुनाई दी। जब मैंने उठकर देखा तो मेरी गाड़ी दरवाजे पर नहीं थी। मैंने अपने स्तर से उसकी खोजबीन की लेकिन उसका पता नहीं चला। उन्होंने उक्त मामले में अज्ञात चोरों द्वारा गाड़ी की चोरी कर लिए जाने की प्राथमिकी दर्ज कराई। विदित हो कि आज से 50 दिन पूर्व संजात से एक बोलेरो गाड़ी अज्ञात चोरों द्वारा चोरी कर ली गई थी। उक्त मामले में भी गाड़ी मालिक उक्त गांव निवासी मनोज चौधरी पिता स्वर्गीय जयजयराम महतो के द्वारा थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि उक्त बोलेरो गाड़ी उन्होंने बछवाड़ा थाना क्षेत्र के भरौल गांव निवासी रामपुकार ईश्वर से खरीदा था, जिसकी चोरी रात्रि में दरवाजे पर से अज्ञात चोरों द्वारा कर ली गई थी। प्राथमिकी दर्ज होने के बाद 50 दिन बाद भी उसका पता नहीं चल सका है। थाना प्रभारी मनीष कुमार सिंह उक्त मामले की जांच में जुटे हुए हैं। भगवानपुर से विजय भारती की रिपोर्ट। धन्यवाद।